यदि anupama ने किसी को अपने घर से बाहर निकाला ना तो यकीन मानिए Vanraj उस आदमी को अपने घर में शरण भी नहीं देगा। लेकिन Vanraj ने यदि किसी को घर से बाहर निकाला ना तो ये जरूरी नहीं है कि वह anupama का दुश्मन है या anupama का साथी है। किसी भी हालत में, कैसे भी सिचुएशन में anupama हर किसी को सहारा देती है और यही तो anupama की खासियत है। लेकिन अभी यदि anupama Vanraj के घर से निकले हुए किसी भी साथी को, किसी भी सदस्य को यदि वो अपने आशा भवन में जगह देती है तो बेशक ही यकीन मानिए इस बात का इतना बड़ा बखेड़ा बना सकता Vanraj की anupama को ये चीजें पता ही नहीं चलेंगी कि आखिरकार आशा भवन के साथ Vanraj की दुश्मनी क्या है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पर मैं वेणु कुमार आपके अपने ही पसंदीदा शो anupama से जुड़े एक और अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं, जहां पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि अभी ना ऐसा मोड़ आ गया शो में जहां पर सागर और Meenu दोनों एक दूसरे को धीरे-धीरे पसंद करने लगे। हालांकि बाला शेट्टी अन्ना को यह बात पहले से ही पता है, उन्हें यह भनक लग चुकी है और कहीं ना कहीं Vanraj को भी यह भनक लग चुकी है, इसीलिए वो तोशु को दिन रात ये बोलते हैं कि जाओ और जाकर Meenu के ऊपर नजर गड़ा के बैठा के रखो। भाई दिन रात उसकी चापलूसी करो, देखते रहोगे किसके साथ जाती है, किसके साथ मिलती है, क्या करती है, वो ऑटो में कहीं उसके सागर के साथ तो नहीं जा रही है, फलाना ढिमकाना, ऐसी दुनिया भर की बातें बोल बोल के ना Vanraj अपने पूरी जद्दोजहद में लगा हुआ कि Meenu के ऊपर नजर गड़ाए बैठे रहे। लेकिन एक कहावत सुने ना दोस्तों कि प्यार करने वालों को किसी की खुफिया, सीसीटीवी या किसी का डर नहीं होता। यदि वो प्यार करते हैं तो वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से मिल लेंगे, बातें कर लेंगे इशारों में, अरे कहीं ना कहीं से उनका रिश्ता पनप ही जाएगा। ऐसे में Vanraj, क्या लगता है तुम्हें कि तुम्हारे पास पैसा है तो तुम गुलामी करवाओगे और साथ ही साथ Meenu को दबाओगे तो इससे Meenu का दिल बदल जाएगा, Meenu को जो पसंद आता है उससे मिलना बंद कर देगी? अरे कतई नहीं, बेशक ही तुम्हें जो करना है तुम कर लो, लेकिन Meenu और सागर एक दूसरे के थे, हैं और होंगे, क्योंकि अभी इनकी पहली नजर में एक दूसरे के साथ बन चुकी है और कहीं ना कहीं सागर धीरे धीरे Meenu को अच्छा भी लगने लगा। बेशक इनके बीच में वो वाला मोड़ तो नहीं आया कि ये दोनों अपने रिलेशन को बहुत ज्यादा सीरियस मोड़ पर लेकर जाए, लेकिन धीरे धीरे वो भी एक मोड़ आ जाएगा। लेकिन इन सभी के पहले अब Meenu ना शाह भवन को छोड़ने वाली है, क्योंकि Meenu को यह बात पता चल गया है कि अब Vanraj मामा के पास ज्यादा दिन तक नहीं रह सकती है और Meenu किसी के शर्तों पे बंद कर रहने वाली लड़की नहीं है। हालांकि वो रशिया में पढ़ाई कर चुकी है और उसे सब चीज पता है कि किस तरीके से अपनी जिंदगी को बितानी है। ऐसे में Vanraj को लगता है कि वो Meenu के आगे नियम, शर्तें, कायदा कानून सब कुछ लाएगा और चुपचाप Meenu ना उनके सारे कायदे कानून को फॉलो करके उनके अनुसार जिंदगी बिताएगी। तो भाई Vanraj शाह, ऐसी बात है कि ना ये जो नियम है ना आप अपने बच्चों के ऊपर लागू करें, ना कि अपने भांजी के ऊपर, भतीजों के ऊपर। बेशक ही आपका रिश्ता उनसे होगा, लेकिन आपका बच्चा तो नहीं है ना वो, फर्क तो है ना इस बात में। और कहीं ना कहीं आप ऐसी बच्ची को बोल रहे हैं जो बच्ची इंडिपेंडेंसी के साथ रशिया में अपने दम पर, अपने बलबूते पर पढ़ाई करके यहां वापस इंडिया आने का फैसला किया, तो सोचो वो लड़की के आजाद जो ख्याल होंगे वो किस लेवल पर होंगे। ऐसे में Vanraj शाह, तुम क्या Meenu को बांधोगे, तुम उसके ख्यालों को भी नहीं बांध पाओगे। यानी कुल मिलाकर इस चक्कर में अब Meenu ना घर छोड़ने वाली है और Meenu घर छोड़ेगी तो बेशक ही Meenu का कोई दूसरा ठिकाना नहीं होगा और आपको पता है कि Meenu इस दुनिया में सबसे ज्यादा प्यार करती है तो वो anupama से करती है, और anupama भी अपनी भांजी को इतने अच्छे आदर्श दे रखे हैं कि इसका पूरा क्रेडिट भी तो Meenu ने ही दिया था। ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि यदि शाह भवन से Meenu निकलती है तो आशा भवन में Meenu की तुरंत ही एंट्री होती है, यानी इधर से एग्जिट उधर से एंट्री। कुल मिलाकर यह कहना गलत नहीं होगा कि Meenu अब शाह भवन के निकलने के बाद जब आशा भवन में आएगी तो Meenu के पास कम से कम जीने का एक मकसद भी होगा, और वो मकसद होगा अनुज, क्योंकि अपने अनुज बॉस को ठीक करना शायद ना Meenu का एक मकसद हो जाए। और कहीं ना कहीं Meenu ना कोई पैसा कमाना नहीं चाहती अपने प्रोफेशन के जरिए, और कहीं ना कहीं वो ये भी नहीं चाहती है कि वो डॉक्टर बन के एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल खोले या बहुत सारे पैसे कमाए। वो नॉन प्रॉफिट पूरी तरीके से लोगों की सेवा करना चाहती है। और मैं तो ये भी नहीं कहूंगा कि भाई आशा भवन से बेहतर जगह शायद ही Meenu के लिए इस दुनिया में कोई और होगी, और कहीं ना कहीं Meenu को यह बात पता है, इसीलिए वो आशा भवन में आएगी। अब anupama ऐसे में Meenu और सागर की शादी करवाती है या इन दोनों के साथ कुछ और नया खेल खेलती है, यह देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा। तो दोस्तों ये थी आज आपके पसंदीदा शो anupama जुड़े एक बहुत बड़ी अपडेट। मैं उम्मीद करूंगा आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो बेशक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ जुड़े रहें आपके अपने YouTube channel Times Of Media के साथ, ताकि आप अपने पसंदीदा शो anupama जुड़े सारे अपडेट को सबसे पहले पा सके। मैं मिलूंगा आपके साथ अगली रिपोर्ट में, तब तक मुझे अलविदा दे और देखते रहें anupama स्टार प्लस पर और any time Disney plus Hotstar पर, और पाते रहें इसके सारे updates any time channel Times Of Media पर। तब तक मुझे अलविदा दे, बाय बाय, टेक केयर, और स्क्रीन पर मौजूद वीडियोस को जरूर देखें।